हेलो सो वेलकम माई यूटूब चैनल गाईस अगर हमारी चैनल पे नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जीबी वाटसप के प्रोफाइल डीपी किसी दूसरे फोन में नहीं दिख रहा है याई Bundesaki अपWow लोग जैसे यहां पर देह सकते हैं जैसे आप लोग अपने प्रोफाइल डीपी यहां पर लगा और आपका डीपी किसी दूसरे के पोन में नहीं सो कर रहा है यहीं नहीं दिख रहा है जैसे आपका फ्रेंड हो गया और आपने डीपी लगाया बट आपका डीपी आपके फ्रेंड के फोन में नहीं सो हो रहा है जैसे वो बोलता है यार आपका डीपी मेरे फोन में नहीं दिख रहा है जैसे कि आप लोग example के तौर पे यहां पे देख सकते हैं जो कि यहां पे देख सकते हैं इस तरह से so करता होगा आपके भी DP किसी दूसरे phone में तो आप लोग इसको कैसे इस setting को सही करेंगे ताकि आपका भी DP सभी के phone में so करें यानि कि सभी के phone में दिखाई दे आपका profile DP तो आपको इसके लिए क्या करना है तो guys वीडियो को last है देखना end बीच में skip नहीं करना है नहीं तो आप लोग को कुछ समझ में नहीं आएगा तो चलिए guys बिना time best की ये वीडियो को topic और चलते है simply guys आप लोग के यहां पे उपर side में देखने के लिए मिल जाएगा 3 dot line simply guys आप लोग को 3 dot line पे click कर देना है 3 dot line पे click करने बाद guys आप लोग के यहां पे उपर side में देखने के लिए मिल जाएगा gb setting का option और नीचे side में देखने के लिए मिल जाएगा setting का option simply guys आप लोग को क्लिक करने बद आप लोग के यहां पे देखनी के लिए गा प्रोफाइल फोटो का आपसं हैं तो आपका डीपी सभी के फोन में सो करेगा और अगर आप आप लोग माई कॉंटेक्ट पे सेलेक्ट करके रखते हैं तो आपका डीपी प्रोफाइल जो है मतलब जो आपका नंबर सेप किये रहेगा उसी के फोन में आपका प्रोफाइल डीपी दिखाई देगा तो आप लोग को क्या करना है या आप लोग माई कॉंटेक्ट पे सेलेक करके रख सकते हैं या everyone पर select करके रख सकते हैं तो आपकर profile dp जो है सभी के phone में दिखाई देगा इस तरह से तो आप लोग भी इस तरह से gb whatsapp में इस setting को कर सकते हैं तो guys अगर हमारे वीडियो अच्छा लगे तो एक like और channel पर नहीं हो तो चैनल को जरूर subscribe कर लेना end bill icon गंटी को जरूर दबा देना और guys फिन मिलते हैं next वीडियो में